दोस्तों, एक बार फिर से virat kohli की कप्तानी फ्लॉप हो गई है और एक बार फिर से virat kohli की रॉयल चैलेंजर बैंगलोर आईपीएल से बाहर हो गई। जी हाँ, पहले eliminator match में Sunrisers Hyderabad ने virat kohli की रॉयल चैलेंजर बैंगलोर को अंतिम ओवर में शानदार तरीके से और रोमांचक मैच में हरा दिया। जी हाँ, पहले बल्लेबाजी करने उतरी रॉयल चैलेंजर बैंगलोर का स्कोर आज ज़्यादा नहीं बना और महज उनकी टीम 131 रन बना पाई। virat kohli की फॉर्म तो बिल्कुल ही खराब रही। वहीं दोबारा जब रॉयल चैलेंजर बैंगलोर के खिलाफ Sunrisers Hyderabad मैदान में उतरी तो उम्मीद थी कि ये आसानी से रन को चेज कर लेंगे, लेकिन रॉयल चैलेंजर बैंगलोर के शानदार स्पिनरों की बदौलत ये स्कोर बीच में मुश्किल हुआ। लेकिन अंत में Sunrisers Hyderabad के पूर्व कप्तान kane williamson और jason holder ने शानदार बल्लेबाजी कर कर अपनी टीम को एक रोमांचक जीत दिला दी। अंतिम छह गेंदों में नौ रन की दरकार थी और एक समय लग रहा था कि मैच हाथ से निकल ना जाए Sunrisers Hyderabad के, लेकिन Sunrisers Hyderabad ने अंतिम ओवर में शानदार जीत दर्ज कर ली। इस मैच के बाद virat kohli और ab de villiers काफ़ी दुखी नजर आए। virat kohli की आंखों में तो आंसू से नजर आए। आप तस्वीरों में देख सकते हैं किस प्रकार से virat kohli की आंखों में आंसू से आ रहे हैं। वहीं डिविलियर्स भी virat kohli को दिलासा दिला रहे हैं। आप virat kohli की कप्तानी पर क्या कहना चाहेंगे और virat kohli की टीम ने जिस प्रकार से प्रदर्शन किया अपने अंतिम मैचों में, उस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। और कॉन्ग्रेचुलेशंस Sunrisers Hyderabad comment box में लिखना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि Sunrisers Hyderabad ने आज लाजवाब खेल दिखाया और अपना स्थान अब Qualifier 2 तक पहुंचा लिया, जहां उनका मुकाबला दिल्ली से होगा। अगर आपको भी ये रोमांचक मैच पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।